मन्चस्थ उपस्थित सभी माननेवर एवं सभागुरों में उपस्थित सभी वईद्यगण नागरिक सज्जन माता भगिनी. वैसे तो मेरा एक छोटा सा काम है, उद्गाटक मुझे कहा है, इसलिए मुझे घोशना भर करनी है, कि इस कारिकाम का उद्गाटन हो गया. तो मेरा काम समाप तो हो गया वेसे. परन्तु सुनुवाल जी ने कुछ कहा है, तो थोड़ा बोलता हूं, बहुत ज्यादा नहीं. अवश्रक्ता भी नहीं, सारी बाते आ गई है. वैसपीट का 25 साल का काम बहुत अच्छा हुआ है. उसकी साक्ष ये सब कारिक्रम है. सारे देश से लोग आये हैं, परियाप्त संख्या में आये हैं. और एक शास्तरार्थ आहिरुवयत को लेकर हो रहा है, या कहिए कि एक कुम्भ हो रहा है, जिसमें विचार मंतन होता है. नहीं नहीं बात ये सामने आती है. आगे बढ़ने की समाज की दिशा तय हो जाती है. ऐसा एक कारिक्रम उसके साक्षी हम सब है. तो इस आउसर पर दो बाते मन में आती है, कि पचीस साल हम आगे चले और आज अच्छे दिन देख रहे है, ऐसा कहा गया है, आयुरुवयत के लिए. लेकिन यहां तक हम जिन गुणों के भरोसे आये, उन गुणों का जतन आगे भी हो, इसकी बहुत आवश्यक्ता रहेगी. कौनसे गुणों कारे जादा आपको बताने की काम आपने की आई, इसलिए आपको पता है. लेकिन जब कठिन काल बीच जाता है, और अच्छा काल आता है, तो कठिन काल में अपना साथ देने वाले सद्गुणों को ध्यान रखकर उनको वैसा ही आगे चलना पड़ता है, यह सब को करना पड़ता है. और इसलिए ऐसा समय पर ऐसा एक वाक्य बोलना यह उपयोग तो होता है, उपयोग होता है इसलिए बता रहा हूं। दूसरी एक बात मेरे मन में ऐसी आई अभी, सुनते सुनते ही आई है, आयुर वेद ऐसा कहा है, तो वेद तो संग्रह है, अने कुरुशियों की रुचाओं का संग्रह है, उन्होंने अनीक देवी देवताओं की प्रार्थना करके, जो उनको दर्शन हुआ, वेद देखे और बोले, ऐसा कहते हैं, तो इन सब का एक संग्रह है, आज जितने वेद उपलब्द है, वो पुरे के पुरे अपने पास है, ऐसा, यानि वो पुरे के पुरे है, लेकिन वो सब पूर्ण ऐसा नहीं, कुछ लुपत भी हुए है, और काला लुकरम देखते हैं, तो वेदों में जुड़ता चला गया है, अब वेदों में और जुड़ेगा, ऐसा तो हम नहीं मानते हैं, ठीक है, लेकिन किसी भी शास्त्र की बात ऐसी नहीं देख, उसका विकास होते रहता है, तो आयुर्वेद को समाज का आश्रय, राजा आश्रय प्राप्त था, तब तक चिकित्सा करते हुए, अपने शास्त्र का विचार करते हुए, उसको हम बढ़ाते रहें, और वो प्रकरिय आकरमन के काल में रुक गई, अब फिर से यह अउसर प्राप्त हुआ है, कि हम शास्त्र के ज्यान का विस्तार करें, और उसी के कारण एक बात मन में आती है, कि वा सुलब चिकित्सा सबको उपलबद हो और चिकित्सा लेने की बारी कम से कम है इतने सब लोग स्वस्थर है ऐसा करना है तो आयूरुवेद के सिवाई दूसरा परियाए नहीं है इसका विचार केवल आयूरुवेद में हो परन्तु साथ-साथ और भी चिकित्सा हैं दुनिया म अब अलो पर थी लीजिए तो गलत तो है नहीं बीच के कालावदी में ये जो पैथियों के अहंकार अपने अपनी विशेश्टाओं के अहंकारों का जमाना था उसमें ये पैथियों का भी अहंकार रहे था वो नाटक एकच प्याला मराठी बोलने वालों ने सुना होगा देखा होगा या पड़ा होगा उसमें वो तलिराम नाम का एक पात्रे पियककड है और आखरी ख्षन गिन रहा है अपने जिन्दगी के पड़ा है अचेतावस्था में और इलाज करने के लिए बुलाते तो भागदावड में दो लोग जाते एक वईद्य को लेके आता एक दॉक्टर को लेके आता है और वो पेशंट तो रहा बाजू इनकी आपस परदा वहां शुरू हो जाती है तो वईद्य कहता है कि ये मातरा देने के बाद 15 मिनिट में ठीक हो जाएगा तो डॉक्टर कहता है कि बेकार की बात है पाँच मिनिट में मर जाएगा यानि चिकित ये जो पैथियों के अहंकार है उस पर तो सभी बातों में उप्यों की बात क्या है शास्त्रिय बात क्या है उसका हम जो आयूरत का विचार करते हैं उसकी जो बुनियादी मूल्य है उनके आधार पर कुछ उसका स्पष्टिकरण हो सकता है क्या अभी आधुनिक विज्यान ये कोशिकाओं के स्तर पर जाकर विचार कर रहा है तब ये बात ध्यान में आती है कि जैसा वेदो के बारे में कहते है वेदो अखिलम धर्ममूलम वैसे शायद ऐसे हो सकता है आयुरुवेद अखिलम पैथी मूलम ऐसा कहा जाए तो आयुरुवेद को एक जागतिक अरिष्ठान इससे प्राप्त हो सकता है इस दिशा में भी हम लोगों को विचार करना चाहिए और इस दिशा में जाना है तो आप भी जानते है कि शुद्धरूप में आयुरुवेद की प्रेक्टिस ये होनी चाहिए उसमें अन्य पैतियों का क्या उपयुक्त लेना कैसा लेना ये तभी हम कर सकते है और ये करके भी आयुरुवेद आयुरुवेद रहेगा जब आयुरुवेद के मूल अधिश्ठान पर शुद्धा आयुरुवेद की प्रेक्टिस हम लोग करेंगे और लोग ठीक होते जाएंगे तो फिर राजाश्रे पिछे पिछे चला आएगा क्योंकि उसको आपको मागना नहीं पड़ेगा अगर दुनिया भर के लोग आयुरुवेद चाहिए आयुरुवेद चाहिए करने लगेंगे तो वर्ल्ड हेल्ट ऑर्गनाजिशन से लेकर तो यहां की सरकार किसी की भोव वहां तक सब लोगों को उस आयुरुवेद को राजाश्रे प्राप्त करा देना पड़ेगा तो ना भिषे को न संस्कारों सिम्वस्य करियेते वनाई ही विक्रमार्जित अस्तस्य स्वयमेव म्रुगेंद्रता यह स्थान आयुरुवेद को प्राप्त करा देना 25 साल में एक व्यास्पीड जो अखिल भारतिया हो सकता है हमने खड़ा किया अब आगे के 25 वर्षों में इस प्रकार का एक स्वयमेव म्रुगेंद्रता के रीती से आयुरुवेद का वैश्विक अधिष्ठान उत्पन्न करने के लिए आगे बढ़ना यह संकल्प आप लोग अगर लेंगे इस अधिवेचन में तो आगे के 25 साल भी आपके परिश्रमों का एक सार्थक फल आप तो देखेंगे ही लेकिन स्वास्थय की दृष्टी से सारी मानवता को और स्वत्व की दृष्टी से अपने हिंदुस्थान को भारत देश को एक बहुत बढ़ी उपलब्दी प्राप्त करा देने का श्रेयकुन्य आपके नसीब में आएगा वैसा ओ पचिस साल के बाद आए यह शुभकामना आज देता हूं और मेरे शब्द समाप्त करता हूं पैने यवाइ